जय माता दी, जय माँ कामाख्या, देवराधा ट्रस्ट, सत्यवाणी चैनल। ये अखंड जोत जो जलाई जाती है, ये अखंड जोत क्यों जलाई जाती है, इसके पीछे में शास्त्र क्या कहता है? हिंदू सनातन धर्म में कोई भी काम किया जाता है तो उसके पीछे कहीं न कहीं किसी न किसी शास्त्र में जरूर वर्णन बताया गया है। उसी को ध्यान में रखते हुए हमारे बड़े बुजुर्ग पितृ कह लीजिए, जो पहले इस दुनिया में थे, वो ये परंपरा बना के गए हैं कि आपको इस इस प्रकार से पूजन अर्चन करना है। तो देवी भागवत पुराण में ऐसा कहा गया है कि ये जोत जो जलाई जाती है इसके पीछे एक कहानी है। तो देवी की पूजा में ज्योति जो जगाई जाती है उसके पीछे का क्या कारण है, आज हम उस रहस्य से पर्दा उठाएंगे। इसलिए जोत जलाई जाती है। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी त्वं देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। माँ कामाख्या के दरबार में हाजिरी लगाते हैं और फिर आगे श्रीमद् देवी भागवत कथा महापुराण में जो ज्योत के बारे में कथा बताई गई है, आज उस कथा का श्रवण करेंगे। तो कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी त्वं देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिये कामनाम देहि में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते। कामदे काम रूपस्ते सुभगे सुरसेविते करोमि दर्शन देव्यम सर कामार सिद्धयेत। ओम महेशानी महामाये चामुंडे मुंडमालिनी आयु आरोग्य ऐश्वर्य देहि में देवी परमेश्वरी। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तुते। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय, काल विनाशिनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्मानी जय जय, सीता राधा रुक्मणी जय जय। महालक्ष्मी नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं सुरेश्वरी, हरिप्रिये नमस्तुभ्यं नमस्तुभ्यं दयानिधि। काली काली महाकाली काली के पापनाशिनी, खड्गहस्ते मुंडहस्ते काली काली नमस्तुते। काली काली महाकाली काली के परमेश्वरी, सर्वानंद करी देवी नारायणी नमस्तुते। नीरहार हार धन सार सुधाकरम भा कल्याणम दा कनक चंपक दाम्बुषाम कुतंग बेनिकुज कुंभ मनोहरांगी वाणी नमामि मनसा वचसा विभूत्ये।
ॐ ऐं सरस्वत्यै नमः। ॐ ह्रीं दुन्दुर्गाय नमः। या जल जल प्रज्वल अग्निरूपाय ॐ हौं ह्रीं श्रीं ज्वाला देवी नमो नमः। देवी प्रपन्नताति हरे प्रसीद प्रसीद मातर्ग जोखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वं तमीश्वरी देवी चराचरस्य। शुभं करोति कल्याणम् आरोग्यं धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशा दीप ज्योति नमस्तुते। योनि मात्र शरीराय कुंजवासिनी कामदा रजस्वला महातेजा कामाक्षी ध्यायतां सदा। कामप्रिया कामरता कामा काम स्वरूपिणी कामिनी कामिनी काम्या कामुका कामचारिणी काम बीज स्थिता काम पीठ निवासिनी कामदा कामहाकाली कपाली करालिका या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायति सप्तिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु दयारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु दयारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। शौरूढां महाभीमां घोरद्रष्टां वरप्रदां हास्ययुक्तां त्रिनेत्रां च कपालकर्तकारकम् मुक्तकेशी ललजिह्वां पिबतीं रुधिर्मुहुः चतुर्बाहुयुक्तां देवी वरा भयङ्करां स्मरेत्। ॐ ध्यायेत् काली महामाया त्रिनेत्रां बहुरूपिणीं चतुर्भुजां ललजिह्वां चूर्णचन्निभावनां नीलोत्पलदलप्रख्यां शत्रुसङ्गविदारिणीं नरमुण्ड तथा खड्गं कमलं वरदं ददा। बिभ्राणां रक्तवदनां द्रष्टाली घोररूपिणीम् अट्टहासनिरतां सर्वदा च दिगम्बरां शवासनिस्थिता देवी मुण्डमालाय भूषिताम्। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ क्लीं कृष्णाय नमः। ॐ लक्ष्मीनारायणाय नमः। ॐ विष्णवे नमः। ॐ कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतकेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णु भव भयहरं सर्वलोकैकनाथम्। ॐ पुण्डरीकाक्षाय विद्महे गरुडवाहनाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। ॐ हं हनुमते नमः। रुद्रात्मकाय हुं फट्। ॐ ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। ॐ अतुलितबलधामं हेमशैलाभदेहं धनुजवनकृशानुनं ज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिभिर्व्यक्तं वातजातं नमामि। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। देवताभ्यः पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वधाय स्वाहाय नित्यमेव नमो नमः।
कालहर, कष्टहर, दुखहर, पापहर, तापहर, संतापहर, दारिद्रहर, संकटहर। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देवी भागवत महापुराण में कहा गया है कि सृष्टि के आदि में एक देवी ही थी, उसने ही ब्रह्मांड उत्पन्न किया है, उससे ही ब्रह्मा, विष्णु और रुद्र उत्पन्न हुए हैं। अन्य सब कुछ उससे ही उत्पन्न हुआ है। ऐसी पराशक्ति महाशक्ति है। सारा जगत अनादिकाल से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से शक्ति की उपासना में लगा हुआ है। महाशक्ति ही सर्वोपरि है। ब्रह्म भी शक्ति के साथ पूजे जाते हैं। जैसे पुष्प से गंध अलग नहीं की जा सकती, गंध ही चारों ओर फेर कर पुष्प का परिचय कराती है, उसी तरह शक्ति ही ब्रह्म का बोध कराती है। सभी जगह शक्ति का ही आदर होता है और बोलबाला है, क्योंकि शक्तिहीन वस्तु जगत में टिक ही नहीं सकती। देवताओं के अहंकार के नाश के लिए देवी ने ज्योति रूप धारण किया था, इसलिए अखंड ज्योत जलाई जाती है नवरात्रि में। देवी माता की पूजा में ज्योति जलाने का संबंध देवी के ज्योति अवतार से है। देवी के ज्योति अवतार की कथा जो श्रीमद् देवी भागवत कथा महापुराण में बताई गई है, वह हम आपको आज बताने वाले हैं। तो एक बार देवताओं और दैत्यों में युद्ध छिड़ गया। इस युद्ध में देवता विजयी हो गए। इससे देवताओं के मन में अहंकार आ गया। सभी देवता अपने मन में कहते हैं कि यह विजय मेरे कारण हुई है, यदि मैं नहीं होता तो विजय नहीं होती। मां जगदम्बा बड़ी कृपालु है, दयालु है, वो मां है, उसमें मातृत्व शक्ति है। तो वे देवताओं के अहंकार को समझ गई। उनको पता था कि यह अहंकार देवताओं को देवता नहीं रहने देगा, क्योंकि किसी भी मनुष्य में यदि अहंकार शब्द आ जाता है दिल में, दिमाग में, तो फिर वो मनुष्य मनुष्य नहीं रहता, उसमें देवता के गुण नहीं रहते हैं। तो देवी जी को जब ये पता चला कि अहंकार देवताओं को नहीं रहने देगा, तो अहंकार के कारण ही असुर असुर कहलाते हैं। तो देवता में भी वही अहंकार जड़े जमा रहा है, इस कारण संसार को फिर कष्टों का सामना करना पड़ेगा। तो देवताओं के अहंकार के नाश के लिए देवी जी ने एक ऐसे तेज पुंज के रूप में उनके सामने प्रकट हो गई। तो उस तेज पुंज को आज तक किसी ने नहीं देखा था। उस तेज पुंज को देखकर सभी देवता हक्के बक्के रह गए और एक दूसरे से पूछने लगे कि यह क्या है। देवताओं को आश्चर्यचकित करने वाली यह माया किसके द्वारा रची गई है? तो भ्रमित हुए देवराज इंद्र ने वायुदेव को उस तेज पुंज के बारे में पता करने को कहा। तो घमंड से भरे हुए वायुदेव उस तेज पुंज के पास गए। तेज पुंज से पूछा कि तुम कौन हो? तो वायुदेव ने कहा, मैं वायु हूँ, मातरिश्वा हूँ, सबका प्राण स्वरूप हूँ, मैं ही संपूर्ण जगत का संचालन करता हूँ। ये वायुदेव ने उस महाभगवती ज्योति पुंज से कहा। तो तेज पुंज ने वायुदेव के सामने एक तिनका रख करके कहा कि यदि तुम सब कुछ संचालन कर सकते हो, इस दुनिया को चलाते हो, तो इस तिनके को उड़ा के दिखा दो, चला के दिखा दो। वायुदेव ने अपनी पूरी शक्ति लगा दी, पर तिनका हिला भी नहीं, टस से मस नहीं हुआ। वे लज्जित होकर इंद्रदेव के पास लौट आए और उनसे कहने लगे कि यह कोई अद्भुत शक्ति है, इसके सामने तो मैं तिनका भी नहीं उड़ा सका। देवराज इंद्र ने फिर अग्निदेव को भेजा और अग्निदेव से कहा कि चूँकि आप ही हम लोगों के मुख हैं, इसलिए वहाँ जाकर के यह मालूम कीजिए कि यह तेजपुंज कौन है। इंद्र के कहने पर अग्निदेव उस तेज पुंज के पास गए और अग्निदेव ने उनसे पूछा कि तुम कौन हो, तुम में कौन सा पराक्रम है, कौन सा बल है, मुझे बताओ। तो अग्निदेव ने कहा कि मैं जात वेदा हूँ, अग्नि हूँ, सारे संसार को जलाने की ताकत मुझमें है। तेज पुंज ने अग्नि से, अग्निदेव से उस तिनके को जलाने के लिए कहा। तो अग्निदेव ने अपनी सारी शक्ति लगा दी, पर वे उस तिनके को जला नहीं सके और मुँह लटका करके इंद्रदेव के पास आ गए। तभी सभी देवता बोले कि झूठा गर्व और अभिमान करने वाले हम लोग इस तेज पुंज को जानने में समर्थ नहीं है, यह तो कोई अलौकिक शक्ति ही प्रतीत होती है। इंद्रदेव बोले, आप हम सबके स्वामी हैं, अतः आप ही इस तेज पुंज के बारे में पता लगाइए। तब सहस्त्र नेत्रों वाले इंद्र स्वयं उस तेज पुंज के पास पहुँचे। इंद्र के पहुँचते ही वह तेज पुंज गायब हो गया। यह देखकर इंद्र बहुत लज्जित हुए।
तेज पुंज के उनसे बात तक न करने के कारण वे अपने आप को मन में छोटा समझने लगे। वे सोचने लगे कि अब मैं देवताओं को क्या मुँह दिखाऊँगा। मान ही महापुरुषों का धन होता है। मान का मतलब हो गया गुडविल, ख्याति, मान सम्मान जिसको बोलते हैं, उसे बोलते हैं मान। तो वे सोचने लगे कि अब मैं देवताओं को क्या मुँह दिखाऊँगा। और मान ही पुरुषों का धन होता है। जब मान ही नहीं रहा, मान सम्मान ही नहीं रहा, अपमान हो गया मेरा, तो इस शरीर का त्याग करना ही उचित है। तो इंद्रदेव का सारा अहंकार वहाँ पर नष्ट हो गया। तभी गगन मंडल में एक आकाशवाणी हुई, इंद्रदेव तुम पराशक्ति का ध्यान करो और उन्हीं की शरण में जाओ। इंद्रदेव पराशक्ति की शरण में आकर माया बीज का जप करते हुए ध्यान करने लगे। माया बीज का मतलब होता है ओम ह्रीम नमः, ओम ह्रीम नमः, ओम ह्रीम नमः। यानी इंद्र ने भी ओम ह्रीम नमः जप किया, तो आप तो मनुष्य हो, मनुष्यों को भी ओम ह्रीम नमः जप करना चाहिए। एक दिन चैत्र मास की नवमी तिथि को मां पराम्बा महाशक्ति ने अपना स्वरूप प्रकट किया। वे अत्यंत सुंदरी थी। लाल रंग की साड़ी पहने उनके अंग अंग से नव यौवन फूट रहा था। उनमें करोड़ों चंद्रमाओं से बढ़कर चमक थी। करोड़ों कामदेव उनके रूप पर न्योछावर हो रहे थे। उन्होंने चमेली की माला व वेणी व लाल चंदन धारण किया हुआ था। वे बोली, मैं ही पर ब्रह्म हूँ, मैं ही परम ज्योति हूँ, मैं ही प्रणव स्वरूपिणी हूँ, मैं ही कृपा और शक्ति से तुम लोगों ने असुरों पर विजय पाई है। मेरी ही शक्ति से वायु वेग बहा करते हैं और अग्निदेव जलाया करते हैं। तुम लोग अहंकार छोड़ करके सत्य को जानो। तो देवी जी के वचन सुनकर देवताओं को अपनी भूल का ज्ञान हुआ और वे अहंकार रूपी असुर से ग्रस्त होने से बच गए। उन्होंने क्षमा मांगकर देवी जी के प्रसन्न होने की प्रार्थना की और कहा कि आप हम पर ऐसी कृपा करें कि हमें कभी अहंकार न आए। इसलिए मनुष्य को नवरात्रि में दीपक जलाते समय यह प्रार्थना करना चाहिए कि हे मां भगवती, हम में कभी भी अहंकार नामक राक्षस प्रवेश न करे। ऐसी प्रार्थना दीपक प्रज्वलित करते समय करना चाहिए।
ऐसे तो मनुष्य के अंदर दस राक्षस होते हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, तृष्णा, राग और द्वेष, ये दस राक्षस मनुष्य को जकड़ करके रखते हैं। तो इनमें से मनुष्य जितने ज़्यादा राक्षसों से दूर रहेगा, वह मनुष्य उतना पवित्र माना जाता है, वह उस ईश्वर के उतना नज़दीक माना जाता है। तो तब देवी की पूजा अष्टमी, नवरात्र व जागरण आदि में माता के ज्योति अवतार के रूप में अखंड ज्योत जलाई जाती है। नवरात्र में प्रतिदिन देवी की ज्योति जगाकर उसमें लौंग का जोड़ा, बतासा, नारियल की गिरी, घी, हलवा, पूड़ी आदि का भोग लगाया जाता है। इसलिए अखंड ज्योत जलाई जाती है। ना, ज्योत जलाने का मतलब है हम महाभगवती पराशक्ति का आह्वान ज्योत के रूप में करते हैं, इसलिए अखंड ज्योत जलाई जाती है। अब आपको शायद समझ में आ गया होगा कि नवरात्रि में अखंड ज्योत क्यों जलाई जाती है, यानी पराम्बा, पराशक्ति, भवानी, उनकी उपस्थिति हम अखंड ज्योत के रूप में प्रस्तुत करते हैं, उनकी कृपा प्राप्त करने का प्रयास करते हैं और मनुष्य को नवरात्रि में काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, तृष्णा, राग, द्वेष से दूर रहना चाहिए और हमेशा हमेशा के लिए कोशिश करना चाहिए इनको त्याग करने का प्रयास करें तो ही वह ईश्वर के नजदीक जा सकता है, मां भगवती की कृपा प्राप्त कर सकता है। जो व्यक्ति झूठ बोलता हो, अधिकतर कार्यों में झूठ बोलता हो, उसको कभी भी देवी कृपा प्राप्त नहीं होती है। इस बात का अवश्य ध्यान रखें। मन बच्चे के माखिक निर्मल होना चाहिए, कोमल होना चाहिए, जल जैसा निर्मल आपका मन होना चाहिए कि जिसमें मिला लो उस कलर का बन जाता है। जल के अंदर नमक भी मिलाया जा सकता है, जल के अंदर दूध भी मिलाया जा सकता है और जल के अंदर शक्कर भी मिलाई जा सकती है। इसी प्रकार से अपना मन जो है निर्मल मन होना चाहिए, पावन होना चाहिए, तो देवी कृपा प्राप्त होगी। किसी से विद्वेष नहीं रखना चाहिए, किसी से द्वेष नहीं रखना चाहिए, राग द्वेष से दूर रहना चाहिए। ये दस राक्षस हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, तृष्णा, राग, द्वेष। इनको जलाना चाहिए, इसलिए हवन करते हैं। और यही दस राक्षस का वर्णन हम दुर्गा सप्तशती में पढ़ते हैं। जैसे मधु कैटभ का नाश होता है देवी जी से, तो मधु कैटभ भी क्या है? ये राक्षस है, दोनों राक्षस हैं। मधु यानी मीठा, केटब यानी कांटा, ये दोनों राक्षस हैं, इनका भी वध करते हैं। इसी प्रकार हम अपने शरीर से जो है इन दसों राक्षसों का वध करते हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, तृष्णा, राग, द्वेष। जय माता दी, जय मां कामाख्या।